हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल jacpur पे। आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ का साइंस में आ, समीकरण को संतुलित करना सीखेंगे। इसके पहले हमने आप लोगों से पूछा था कि आप लोगों को समीकरण संतुलित करने वाला वीडियो चाहिए, तो काफ़ी सारा कमेंट आप लोगों का आया था कि बिल्कुल चाहिए और बड़ा बड़ा समीकरण को सॉल्व करना सिखा दीजिए। जैसे कि क्वेश्चन नंबर तीन आप देख पा रहे हैं, चार, पाँच, छः, सात, ये सब मैंने क्वेश्चन आपके लिए आज लाया हूँ। ठीक है, तो आज सभी समीकरण को संतुलित करना सीखेंगे और इसको बैलेंस करके समझेंगे कि कैसे इसको बैलेंस किया जाता है। तो वीडियो में यदि आप और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी के बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर चला जाए। तो देखिए क्या है, सबसे पहला सवाल देखिए, पहला नंबर में एच टू एस है, ओ टू है, फिर एच टू है, फिर एस ओ टू है। यहाँ पर अगर हम ध्यान देंगे ना, सबसे पहले अगर आप ध्यान दो तो यहाँ पे आप दो ऑक्सीजन, एक ऑक्सीजन, तीन ऑक्सीजन है, यहाँ पर दो ऑक्सीजन है, तो ऑक्सीजन तो पहले ही लेबल नहीं है। ठीक है, ऑक्सीजन पहले ही लेबल नहीं है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, ऑक्सीजन को बराबर करेंगे। तो कैसे करेंगे बराबर, तो बराबर तो हो नहीं सकता, तो हम क्या करेंगे ना, यहाँ पर दो लगाएंगे। जैसे ही दो लगाएंगे तो ये दो दूना चार और एक पाँच हो जाता है। ठीक है, पाँच हो जाता है। ठीक है, लेकिन हमें तो पाँच से भी मतलब नहीं है ना, हमें क्या करना होगा, हमें पाँच तो बन नहीं सकता, सम विषम संख्या बन नहीं पाता है, इसीलिए इसको हमने यहाँ पे दो लगाया तो यहाँ से ये हो जाएगा दो दूना चार, और फिर हम यहाँ पर अगर दो लगा दें तो कितना हो जाएगा, दो छः, छः हो गया। तो इसको छः बनाना आसान है, देखिए यहाँ पे तीन रखेंगे तीन दूना छः हो जाएगा। लेकिन इतना करने के बाद हुआ क्या बताइए, इतना करने के बाद ये हो गया कि आपने जैसे यहाँ दो लगाया तो दो दूना चार हाइड्रोजन हो गया। क्या हो गया, चार हाइड्रोजन हो गया। तो यहाँ पर हम लोग दो लगा देंगे। ठीक है, दो लगाएंगे तो दो दूना चार हाइड्रोजन और दो सल्फर हो जाएगा। ठीक है, एच टू एस। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पर भी टू एस है, यहाँ पर भी टू एस हो गया, यानी अब जो समीकरण जो है हमारा पूरा का पूरा संतुलित हो चुका है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो में देखिए ध्यान से इसको, यहाँ पर हमारे पास दो हाइड्रोजन आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे तीन हाइड्रोजन है, यहाँ पे दो नाइट्रोजन है, यहाँ पर एक ही नाइट्रोजन है। तो यहाँ पे अगर आप इसको दो लगा दो, ठीक है, यहाँ पे अगर आप दो लगा दो तो दो नाइट्रोजन हो गया, लेकिन यहाँ पे आप दो लगाएं तो ये वाला तो बैलेंस हो गया, एन बैलेंस हो गया। लेकिन अगर हम एच की बात करें तो यहाँ पे दो था, लेकिन आप इसको यहाँ पे लगाएं तो ये मल्टीप्लाई हो गया, तीन दूना छः हो गया, तो यहाँ पे छः करना होगा, तो इसके लिए हमें यहाँ पे तीन लगाना होगा। ठीक है, तो जैसे ही हम यहाँ पे तीन लगाएंगे तो तीन दूना छः हो जाएगा। अब देखो ये सारा सारा लेवल हो गया, दो नाइट्रोजन, दो नाइट्रोजन, छः ऑक्सीजन, छः हाइड्रोजन, छः हाइड्रोजन, तीन दूना छः। ठीक है, आते हैं और अगले सवाल को देखते हैं उसको कैसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखिएगा एन ए है प्लस एच टू है, यहाँ पे फिर एन ए ओ एच है, फिर एच टू है। अगर हम बात करें एच की या फिर ओ की बात करते हैं पहले, ठीक है, देखिए ओ यहाँ पर एक है, यहाँ पर भी ऑक्सीजन एक है, सोडियम एक है, सोडियम एक है, हाइड्रोजन दो है, हाइड्रोजन दो है। अब यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात है, हाइड्रोजन यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, हाइड्रोजन यहाँ पे दो नहीं, यहाँ पे दो है, लेकिन यहाँ पे तीन होगा। दो हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, तीन है, तो तीन से तो काम चलेगा नहीं, इसको हम लोग चार बनाते हैं। जैसे यहाँ पे दो लगाइएगा ना तो ये दो हाइड्रोजन और दो हाइड्रोजन मिलके चार हाइड्रोजन हो जाएगा, तो चार हो जाएगा तो यहाँ पर हम लोग दो लगा देते हैं, तो दो दूना चार हाइड्रोजन, दो ऑक्सीजन, देखिए दो ऑक्सीजन यहाँ पे हो गया, टू एन ए यहाँ पे आ रहा है। यहाँ पे आप सोडियम में देखिएगा टू लग गया है, इसीलिए हम लोग यहाँ पे सोडियम में भी दो लगाएंगे। अब ये वाला भी इक्वेशन आपका क्या हो गया, बराबर हो गया, ठीक है। आते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे। क्वेश्चन नंबर अगर हम पाँच को देखें तो बुक में भी आपका ऐसा ही सवाल है, आप लोग देख देख लेना बुक में क्या ऐसा ही है या फिर कुछ चेंजिंग है, क्योंकि ये वाला जो एक सवाल है आपके बुक से लिया गया है, लेकिन वहाँ पर मुझे जो है इक्वेशन बैलेंस लग रहा है। देखिए एक हाइड्रोजन यहाँ पर भी है, ठीक है, हाइड्रोजन यहाँ पर है, एक हाइड्रोजन यहाँ पे है, टोटल दो हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन दिख रहा है। ऑक्सीजन एक यहाँ पर है, ऑक्सीजन एक यहाँ पर है, चलो ठीक है। सोडियम भी एक है, सोडियम भी एक है, क्लोरीन भी एक है, क्लोरीन भी एक है, यानी टोटल ये बैलेंस है, ठीक है, इसमें कुछ हम लोगों को करने की आवश्यकता नहीं है। आते हैं क्वेश्चन नंबर छः में। क्वेश्चन नंबर छः की अगर हम बात करें तो हाइड्रोजन दो है यहाँ पे, हाइड्रोजन यहाँ पर भी दो है, ऑक्सीजन दो है, लेकिन यहाँ पर नहीं है दो, ठीक है। तो अब हम क्या कर सकते हैं, तीन तो बना सकते नहीं है, तो इसलिए इसको चार बना देते, ठीक है। तो दो यहाँ पर हो गया, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे दो लगाने से क्या हो गया, ऑक्सीजन तो आपका दो हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो गया, दो दूना चार, दो दूना चार, चार हाइड्रोजन, तो चार हाइड्रोजन हो गया, तो यहाँ पे दो लगा दीजिए, दो दूना चार हो जाएगा। अब देखिए चार हाइड्रोजन, चार हाइड्रोजन, दो ऑक्सीजन, इस, इससे ये मिल गया दो ऑक्सीजन, ठीक है, इतना हो गया। क्वेश्चन नंबर सात पे आइए। क्वेश्चन नंबर सात में कह रहा है M N O two S C L M N C L two C L two H two O, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, क्लोरीन दो चलेगा, ठीक है, यहाँ पर भी दो, दो दो चार हो गया, ठीक है, और C L two C L two, C L two जो है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं चार सी एल टू है, यहाँ पे सी एल टू दो, सी एल टू दो, यहाँ पे सी एल टू एक दिख रहा है, तो सी एल में आप लगा दीजिए चार सी एल हो गया, ठीक है, चार क्लोरीन दे दिए, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे चार क्लोरीन आप दिए तो हाइड्रोजन भी चार बन रहा है, ठीक है, हाइड्रोजन भी चार बन रहा है, तो यहाँ पे हाइड्रोजन दो बन रहा है, तो यहाँ पे दो लगाइए, दो लगाने से यहाँ पे क्या हो गया, दो ऑक्सीजन यहाँ पे बन गया, ऑक्सीजन भी दो बन गया, एम एन एक है, एम एन एक है, ठीक है। अब देखोगे आपकी सारा का सारा यहाँ पे बैलेंस आपको दिख रहा होगा, ठीक है, बात समझ में आई सभी को। तो यहाँ पे हमने सारा इक्वेशन को बैलेंस कर लिया, उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा। अंत में हमारा एक सवाल छूट गया था, चलिए उसको हम लोग जो है देख लेते हैं। यहाँ पर आप देखिएगा दो ऑक्सीजन, दो ऑक्सीजन और एक ऑक्सीजन टोटल हो जाता है पाँच ऑक्सीजन, जबकि यहाँ पर आपका तीन दूना छः ऑक्सीजन हो रहा है। तो हम लोग तो इसको क्या कर सकते हैं कि पाँच तो नहीं बना सकते हैं, लेकिन इसको हम लोग पेयर में हम लोग लेके जा सकते हैं, जैसे छः हो गया, आठ हो गया, दस हो गया, बारह हो गया। तो जैसे ही हम यहाँ पे अगर दो लगाते हैं तो दो दो चार और दो छः हो जाता है, यानी इसके बराबर हो जाता है। यहाँ तक तो ऑक्सीजन का काम कंप्लीट हम लोगों ने कर लिया, लेकिन अगर आप ध्यान देखोगे तो यहाँ पे काम बढ़ गया किसका, पीबी का। यहाँ पे पीबी अकेला है, यहाँ पर पीबी जो है आपका दो हो चुका है।
चलिए अब यहाँ पे यानी पीबी को अगर बराबर करने के लिए हमने यहाँ पे क्या किया, दो लगाया, लेकिन यहाँ पे पूरा का पूरा मामला यहाँ पे थोड़ा सा खराब हो जाएगा। अब देखो हुआ यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे हो गया आपका ये जो दो लगाए हैं ना आप यहाँ पे पीबी को इक्वल करने के लिए, इस दो लगाने के लिए जैसे आप यहाँ पे लगाए थे टू बी, टू पीबी तो हो गया, चलिए टू पीबी का काम खत्म हो गया, ठीक है। लेकिन ये टू जो है इसके साथ अंदर आया तो ये हो गया टू एन, लेकिन इस बाहर में जो टू लगा हुआ ये हो जाएगा चार एन, ठीक है, चार एन हो गया। यहाँ पे आप देखो टू जो है इसके साथ गुना हो गया कितना हो जाएगा छः, छः और दो कितना हो गया बारह, तो बारह ऑक्सीजन यहाँ पे पूरा कीजिए, दो चार और दो छः हो रहा है, तो बारह तो हो नहीं रहा है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और हमने देखा कि टू एन है और यहाँ पे बाहर में टू है, तो दो एन और टू कितना हो गया चार एन, तो चार यहाँ पे लगाइए आप, ठीक है, चार एन। जैसे ही आपने यहाँ पे चार एन लगाया, अब यहाँ पे आप ऑक्सीजन को काउंट करो, चार दूना आठ दो दस और दो यहाँ पर ऑक्सीजन हो गया बारह, बारह ऑक्सीजन हो गया, दो पीबी दो पीबी। नाइट्रोजन की अगर हम बात करेंगे वो भी आप ध्यान से देख लो, दो यहाँ पे हुआ, दो बाहर हो गया, दो दूना चार, चार नाइट्रोजन हो गया, यानी टोटल का टोटल इक्वेशन बराबर हो गया। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आता रहे।